असलाम अलेकुम मैं हूँ फाइजा और आप लोग देख रहे हैं टेक टूशन्स आज हम अपनी सिंटेक्स बुगबूट की टेंथ क्लास की मैस की बुग की स्टडी स्टार्ट कर रहे हैं इसकी सबसे पहली एक्सराइज एक्सराइज 1.1 हम देखते हैं सबसे पहले हैं जो हमारे पास टॉपिक है वो है रेशनल नंबर्स हम यह देखते हैं कि रेशनल नंबर्स क्या होते हैं रेशनल नंबर्स ऐसे नंबर्स होते हैं जो के फ्रेक्शन की फॉर्म में लिखे जाते हैं इसकी सबसे पहली example जो मैंने आ रखी है वो है 6 over 5 6 over 5 एक ऐसा number है जो के fraction की form में लिखा गया है इसी तरह 8 over 3 ये भी एक ऐसा number है जो fraction की form में लिखा गया है कोई भी number जो fraction की form में लिखा जाए वो rational number के लाता है अगर हम तीसरा number देखें तो वो है 7 हम देखते हैं कि 7 हमारा rational number है या irrational number है अगर कोई number हमारे पास whole form में लिखा हुआ है तो हम ये भी कह सकते हैं कि उसके नीचे upon 1 है क्योंकि अगर उसको 1 से divide किया जाए तो उसके answer पर कोई फरक नहीं पड़ेगा लहाज़ा 7 भी हमारा rational number है कोई भी ऐसा number जो कि whole form में लिखा जाए इसको भी हम कहेंगे कि ये हमारा rational number है क्योंकि इसके नीचे अगर हम upon में 1 लगाएं तो इसके answer में कोई फरक नहीं पड़ता अब हम देखते हैं कि irrational numbers कौँसे numbers होते हैं irrational numbers ऐसे numbers होते हैं जो कि fraction की form में लिखे नहीं जा सकते जिनको fraction की form में लिखना मुम्किन नहीं है फॉर एक्जामपल अंडर रूट 5 अंडर रूट 5 एक ऐसा number है जिसको fraction की form में लिखा नहीं जा सकता इसी तरह अंडर रूट 18 एक ऐसा नंबर है जो के fraction में नहीं लिखा हुआ लहाज़ ये दो example हैं हमारे ऐसे numbers की जो के irrational numbers कहलाते हैं आईए अब हम शुरू करते हैं exercise 1.1 exercise 1.1 में सबसे पहले जो हमाई पास question है वो है कि हमें differentiate करना है कि whether these numbers are rational numbers और irrational numbers हमाई पास जो सबसे पहला number है वो है 1 over 5 जैसे के हम जानते हैं कि 1 over 5 एक ऐसा number है जो के fraction की form में लिखा हुआ है लहाजा 1 over 5 हमारा जो number है वो है rational number second जो हमारा number है वो है under root 2 over 8 यहाँ पर एक बात हमनों down कर लें कि हमारे तमाम वो numbers जो के under root की form में होते हैं other than ऐसे number जो के perfect squares होते हैं जैसे under root 25, under root 16 under root 16 perfect square है 4 का लहाजा ऐसा number जो perfect square हो वो तो rational number होता है लेकिन under root में दिये गए बागी तमाम real numbers होते हैं वो irrational numbers होते हैं यहाँ पर second question में हमारे पास under root 2 over 8 है हमारा एक number क्योंके under root में given है लहाजा question number 2 हमारे पास जो number given है वो एक irrational number है question number 3 अगर हम देखें तो हमें देखने में नजर आ रहा है कि यह एक fractional number है लहाजा यह हमारा rational number है question number 4 question number 4 में हमारे पास जो number given है वो है 2 over 8 2 over 8 भी हमारा rational number है question number 5 भी एक fractional number है यह भी हमारा rational number है question number 6 में हम देख रहे हैं कि हमारे पास under root में एक ऐसा number given है जो कि perfect square नहीं है लहाजा हमारे पास question number 6 में under root 8 एक irrational number है अब हम देखते हैं कि question number 5 में हमारे पास E given है E का मतलब है continued numbers, continued rational number एक ऐसा number कि जो के continue हो और कभी भी end ना हो means infinite लेकिन हम देखें कि हमारी जो तमाम rational numbers होते हैं वो terminating continued fraction होते हैं लेहाज़ ए जो है वो हमारे पास irrational number है next number 6 जो है वो है πाई πाई की value हम जानते हैं कि 22 over 7 है क्योंकि ये एक fractional number है लेहाज़ ये एक rational number है question number 7 में हमारे पास given है under root 5 जो के irrational number है question number 8 हमारे पास given है 22 over 3 22 over 3 में हमें नजर आ रहा है कि ये एक fractional number है लेहाज़ ये भी एक rational number है next number है 1 over pi 1 over pi की जो value है वो है 1 upon 22 over 7 अगर हम इस 22 over 7 को उपर लेकर आते हैं तो ये inverse हो जाता है और इसकी value आती है 7 over 22 हम देख सकते हैं कि ये भी एक fractional number है लेहाज़ ये एक rational number है 11 over 12 जैसा कि हम देख सकते हैं fraction form में हमें नजर आ रहा है लेहाज़ ये भी एक rational number है अगर आप मैस में कोई खास टापिक समझना चाते हैं या इसी exercise में कोई बार detail से पुछना चाते हैं तो comment box में हमें बताइए टेक ट्यूशन की latest videos देखने के लिए इसको like और subscribe करना ना भूले